Welcome back my dear learners. आज के इस वीडियो में हम बिल्कुल कम समय में एक कॉमन टॉपिक के बारे में जानेंगे और टॉपिक का हमारा नाम है International franchising. तो International franchising को समझने के पहले हम समझते हैं कि Franchising क्या होता है। Franchising एक ऐसा प्रोसेस जहां पर एक ऐसी कंपनी जो ऑलरेडी मार्केट में एक अच्छा नेम फेम कमा चुकी है, उसकी मार्केट में अपनी वैल्यू है, वैसी कंपनी अपने जब अपने नेम, अपने लोगो, अपने मॉडल, अपने सिस्टम और अपनी पूरी की पूरी सर्विस को किसी थर्ड पार्टी को देती है तो उसे हम Franchising कहते हैं। इसमें जनरली, इस प्रोसेस में जनरली दो पार्टी इन्वॉल्व होती है, एक फ्रेंचाइजर और दूसरी Franchising. और जब इसी प्रोसेस को, इस Franchising की प्रोसेस को हम एक कंट्री के बाउंड्री से बाहर जा कर के करते हैं, यानी जब एक कंट्री दूसरे नेशन में अपने कंट्री के नेम, लोगो और मॉडल को किसी तीसरे थर्ड पार्टी को देती है तो वो International franchising कहलाती है। I hope the topic is clear. Now अभी के समय की अगर आप बात करें तो हमारे इंडियन मार्केट में भी ऐसी बहुत सारी कंपनीज हैं जो बाहर की कंपनी है, लेकिन उसके प्रोडक्ट और सर्विस हमें यहाँ इंडिया में भी अवेलेबल हैं थ्रू जनरल स्टोर्स। और इस Franchising को यूज़ करके अभी के मार्केट में ऐसे बहुत सारे स्टोर्स ओपन हुए हैं, जैसे के एफ सी, सबवे, मैकडोनल्ड्स या डोमिनोज़, ऐसे फूड सेक्टर के कुछ franchisee हैं जो कि लोग जिनको यूज़ करके अपना स्टोर ओपन कर रहे हैं और अच्छी इनकम मार्केट में जनरेट कर रहे हैं। जनरली Franchising और बिजनेस इसी बेसिस पे एक दूसरे से डिफरेंट होता है। अगर आप कोई बिजनेस शुरू करते हैं तो आपको बिल्कुल ज़ीरो लेवल से उस बिज़नेस को स्टार्ट करना होगा। बट यही अगर आप किसी कंपनी की franchisee लेकर के उसके नेम, उसकी कंपनी की लोगो, उसकी गुडविल को लेकर के आप कोई, अम, बिज़नेस नया शुरू करते हैं, किसी franchisee के नेम पे कोई Franchising करते हैं, कोई franchisee लेते हैं, तो आपको मार्केट में एक अच्छा स्पेस मिल जाएगा, क्योंकि लोग ऑलरेडी उस नेम से, उस लोगों से परिचित हैं और उस लोगों पे लोग भरोसा कर रहे हैं, जिसके कारण आपके पास कस्टमर बहुत ईजिली अट्रैक्ट होंगे और आप अच्छी इनकम जनरेट कर सकेंगे। नाउ अब इस वीडियो को एंड करते हैं, लेकिन जाने के पहले मेरा आप सबसे एक क्वेश्चन है, आपका एक होमवर्क है जो आपको कमेंट सेक्शन में पूरा करना है। आपका होमवर्क ये है कि आपको कमेंट सेक्शन में ये कमेंट करके बताना है कि कैसे Franchising और licensing एक दूसरे से अलग होता है। How franchising and licensing are different, दोनों में क्या डिफरेंस है। So thanks for watching that video. और अग-, अभी तक अगर आप चैनल पे नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do like and subscribe. Thank you.